चलो, अभी हम पढ़ेंगे द Clock. अभी Clock आपको सबको देखने को आती है? मुझे पता है कि आपने सीखी है, लेकिन अभी याद है कि नहीं पता नहीं, ठीक है ना। तो अभी हम एक बार लिख देते हैं। Clock में क्या होता है, वन टू ट्वेल्व तक लिखा हुआ होता है। वहाँ पे शॉर्ट हैंड एक होता है और एक लॉन्ग हैंड होता है। शॉर्ट हैंड है वो हमें आवर दिखाते हैं और लॉन्ग हैंड जो होता है वो हमें मिनट्स दिखाते हैं। सही है ना? हम्म। अब यहाँ पे अगर लॉन्ग हैंड ट्वेल्व पे है तो उसे ट्वेल्व, अगर यहाँ पे ये एग्जांपल में देखें तो ये क्या बोलोगे, थ्री ओ क्लॉक बोलेंगे। अगर ये लॉन्ग हैंड वाला कांटा है, अगर वो थ्री पे होगा तो उसे बोलेंगे क्वार्टर पास्ट थ्री। अगर ये लॉन्ग हैंड वाला, लॉन्ग हैंड सिक्स पे होगा तो उसे बोलेंगे हाफ पास्ट थ्री। एंड अगर वो लॉन्ग हैंड नाइन पे होगा तो उसे बोलेंगे अ क्वार्टर टू फोर। ठीक है, अभी यहाँ पे हम थोड़े एग्जाम्पल्स देखते हैं। ये कितने हैं, ये कितने बजे अभी हमने देखा, it is a three o'clock है ना। अभी देखो यहाँ पे नीचे है लॉन्ग हैंड सिक्स पे है तो यानी हाफ पास्ट, तो it is half past three, साढ़े तीन बजे। अभी ये क्या है, लॉन्ग हैंड थ्री पे है और शॉर्ट हैंड फाइव पे है, तो इट इज क्या बोलेंगे, it is a quarter past five यानी सवा पाँच। अभी ये देखो, ये क्या है, छोटा वाला सिक्स पे है और बड़ा वाला नाइन पे है, तो उसको क्या बोलेंगे, it is a quarter to six, पौने छः बजे है। अभी यहाँ पे क्या, यहाँ पे हमें ड्रॉ करना है, it is a quarter past ten, यानी क्वार्टर पास्ट टेन यानी कितना हुआ, क्वार्टर पास्ट टेन यानी टेन फिफ्टीन। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, शॉर्ट हैंड है वो टेन पे रहेगा और बड़ा वाला रहेगा वो थ्री पे। क्वार्टर पास्ट टेन अभी it is a half past four यानी फोर थर्टी तो उसको लिए कैसे करेंगे हम? ये थोड़ा कांटा फोर और फाइव के बीच में रहेगा। और हाफ़ पास्ट है, यानी फोर थर्टी है तो बड़ा वाला सिक्स पे रहेगा। पता चला ना? हम्म अभी हम थोड़े shapes देख लेते हैं। पेज नंबर एटी नाइन पे दिए हुए हैं। ये है circle. Second one is square. Third one is rectangle. Fourth one is oval. And last one is triangle. अब इसे ट्रायंगल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें थ्री एंगल्स है। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं हम। The ball is dash in shape. हमारे पास जो बॉल होता है वो किस शेप में होता है? राउंड शेप में। हैंकरचीफ, हम जो हैंकरचीफ यूज करते हैं हर रोज, वो किस शेप में होती है? स्क्वायर शेप में। तो आंसर is square. Egg, egg जो आता है वो कितने, कैसे शेप में होता है? ओवल शेप में। सैंडविच की कौन से शेप में होती है? वैसे तो सैंडविच पूरी होती है, लेकिन हम उसे हाफ से काट लेते हैं, यानी सैंडविच ट्रायंगुलर शेप में होती है। तो आंसर is triangular. Brick, जो ईंट होती है वो कौन से शेप में होती है? रेक्टेंगुलर। तो उसमें आंसर आएगा, सही है ना? हम्म अभी आप ये सारे shapes याद कर लो, ठीक है ना? देख लिया सब? और ये Clock भी आया ना आपको कैसे करना है? Very good.